Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 6th of January 2023. तो गाइस आज है तारीख 6 जनवरी 2023 और है फ्राइडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम यहाँ पर डिटेल से डिस्कस करेंगे। ये वीडियो यूपीएससी और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो चलो शुभ आरंभ करते हैं और I hope आप सभी लोग रेडी हो चुके होंगे। बज चुके हैं सुबह के पाँच और रोज़ाना पाँच बजे आपको ये वीडियो इसी चैनल पर मिल जाता है। तो जिन भी लोगों ने शेड्यूल नहीं बनाया है तो वो सब अपने शेड्यूल को पूरी तरह से तैयार कर लें। बहुत सारे लोग यहाँ पर रोज़ाना के बेसिस पर पाँच बजे उठ रहे हैं। कल जब ये वीडियो लाइव चल रहा था तो हाईएस्ट कितने लोगों ने यहाँ पर देखा था, तो हाईएस्ट यहाँ पर 538 नंबर पहुँच चुका था। तो धीरे धीरे लगातार इंप्रूवमेंट हो रहा है। 300 से स्टार्ट किया था, 1 जनवरी को 300 लोग थे जो कि लाइव देख रहे थे। फिर धीरे धीरे यहाँ पर कल के दिन अगर हम बात करें 5 जनवरी को तो लगभग 538 लोग थे जो कि लाइव देख रहे थे इस वीडियो को। तो I hope आप यहाँ पर समझ रहे होंगे कि काफ़ी सारे लोग शेड्यूल सेट कर चुके हैं। बस मेरा थोड़ा सा फोकस आप लोगों के ऊपर यह है कि आप अपने शेड्यूल को मेंटेन करो, उसके हिसाब से पढ़ाई करोगे तो ज़्यादा फायदे नज़र आएंगे। चलो आगे बढ़ते हैं और मैं आपको बता दूं इस वीडियो में हम Indian Express के ऊपर तो जोर देंगे ही, उसी के साथ साथ जो भी इंपॉर्टेंट सोर्सेस हैं जैसे पीआईबी डाउन टू अर्थ जैसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स को भी यहाँ पे हम बहुत डिटेल से कवर करेंगे। वीडियो का अंत बिल्कुल मिस मत करना, वीडियो का अंत मिस कर दिया तो समझ लेना वीडियो का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट आपने खो दिया, क्योंकि वीडियो के लास्ट में प्रीलिम्स रैपिड फायर की सीरीज रहेगी। वहां पे कुछ ऐसे क्वेश्चंस होंगे जो कि आप खुद सॉल्व करोगे और कुछ क्वेश्चंस ऐसे होंगे जो कि मैं सॉल्व करवाऊंगा। तो प्रॉपरली एक टेस्ट सीरीज आपको रोजाना मिलती है, टेस्ट अटेम्प्ट करने को मिलता है। तो वीडियो के अंत को बिल्कुल फॉलो करके जाना है, आपको बहुत मदद मिलने वाली है। बाकी इस लेक्चर का जो पीडीएफ है अगर आपको ये डाउनलोड करना है तो टेलीग्राम पर जाना, वहाँ पे सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education, आगे यूपीएससी लगा देना, आपको मेरा चैनल मिल जाएगा। यहाँ से आप लोग डेली बेसिस पर इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। साथ ही साथ में अगर आप मेरे साथ में पर्सनली कनेक्ट करना चाहते हो तो क्या करना है, इंस्टाग्राम पे जाना और वहां पर भी अगेन आपको सर्च बॉक्स में Deepak Yadav Education लिखना है, आपको मेरा प्रोफाइल मिलेगा। दस हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी वहां पर जुड़ चुके हैं, आप भी मेरे साथ में जुड़कर वहां पर अपने जो क्वेश्चंस वगैरह हैं वो पुटअप कर सकते हो। तो स्टार्ट करते हैं आज के इंपॉर्टेंट से मोटिवेशन के साथ में। मोटिवेशन थोड़ा इंटरेस्टिंग सा है। क्या बोलता है, माना कि आप अपना भविष्य नहीं बदल सकते, लेकिन आप अपनी आदतें तो बदल ही सकते हैं। आपकी आदतें निश्चित ही आपका भविष्य बदल देंगी। होता यहाँ पर यह है कि आप अचानक से अपना फ्यूचर चेंज कर सकते हो क्या? ऐसा तो नहीं हो सकता। लेकिन आपकी जो हैबिट्स हैं, आप उन हैबिट्स को बदल कर, एक अच्छी हैबिट्स को फॉलो कर कर डेफिनेटली आप अपना फ्यूचर बदल सकते हो। क्योंकि आपका गोल बहुत बड़ा है तो उसके लिए लड़ाई भी बहुत लंबी चाहिए, साथ ही साथ में आपको सेक्रीफाइस भी उतना ही करना पड़ेगा, उतना ही जीवन के अंदर त्याग करना पड़ेगा अगर आपने बड़ा सा गोल सेट किया हुआ है तो। तो उसके लिए आपको अपनी हैबिट्स को भी चेंज करना पड़ेगा। आप सोच रहे हो दस बारह घंटे सोकर फिर पाँच छः घंटे मज़े लेने के बाद में फिर जो बचा कुचा टाइम है उसमें पढ़कर मैं यहाँ पर अपना जो एग्ज़ाम है वो क्रैक कर पाऊंगा, तो ऐसा यहाँ पे यार नहीं होने वाला है, ठीक है ना। तो आपको ही पता है, आपको खुद का एक शेड्यूल मेंटेन करना होगा। प्रॉपरली 6 टू 7 आवर्स की जो पढ़ाई है वो रोज़ाना के बेसिस पर लेकर चलनी पड़ेगी। अपना शेड्यूल जब बना रहेगा, रोज़ाना के बेसिस पर हम चीज़ों को फॉलो कर रहे होंगे, तो इससे डेफिनेटली आपके फ्यूचर के ऊपर एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ने वाला है, एक बहुत बड़ा आपको रिजल्ट मिलने वाला है, ठीक है ना। वैसे काफ़ी सारे लोग रात में जाकर पढ़ने वाले हैं। देखो सबके अपनी अपनी यहाँ पर कैपेबिलिटीज़ होती हैं, जिसको जो सूट करता है वो यहाँ पर करे, वो ज़्यादा बेहतर होगा। बट अगर आप मॉर्निंग में यहाँ पर स्टार्ट करते हो पूरे एनर्जी के साथ में, तो पूरा दिन भर यहाँ पर आप काफ़ी ज़्यादा एनर्जाइज रहोगे, ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को यहाँ पर कवर कर पाओगे। रात आते आते काफ़ी लेजीनेस हो जाती है, तो वहाँ पर थोड़ी सी प्रॉब्लम्स होने लगते हैं, क्योंकि मैं दोनों ही शेड्यूल को ट्राई कर चुका हूँ, तो मैं खुद भी बता सकता हूँ, है ना। तो मॉर्निंग में थोड़ा सा एनर्जी बना रहता है। आप यहाँ पर कब उठते हो, मतलब आपको मॉर्निंग में पढ़ना पसंद है या इवनिंग में पढ़ना पसंद है या रात में आप लेट नाइट स्टडी करना पसंद करते हो, आप नीचे कमेंट सेक्शन बता सकते हो। मैं किसी के ऊपर जोर नहीं दे रहा हूँ कि आपको मॉर्निंग में उठना ही उठना है, 5 बजे उठकर ये वीडियो देखना है, ऐसा नहीं है। आपको जो सूट करता है, आप जिसके हिसाब से यहाँ पर आपको ज़्यादा रिजल्ट्स मिल रहे हैं, तो आप उस चीज़ को फॉलो करो, वही आपको बेहतर तरीके से आगे ग्रो करेगा। लेकिन ध्यान रखना, आपको अपनी आदतें, जो बुरी आदतें हैं उनको ख़त्म करनी है, अच्छी हैबिट्स को डालना है, अपना सारा शेड्यूल मेंटेन करना है, अपना जो टाइम है उसको ज़्यादा से ज़्यादा बचाने की कोशिश करनी है। आप खुद सोचो कि जब एक बार आप मोबाइल में लग जाते हो, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म आप कहीं पर भी चले जाते हो, उसके ऊपर आप कोई भी यहाँ पर रील्स वगैरह भी स्क्रॉल करने लगते हो, तो कितना टाइम आप वहाँ पर बेकार कर देते हो। ऐसा बहुत सारे लोगों के साथ में होता रहता है। तो कोशिश करो कि अपने आप को डिस्ट्रैक्शन से बचाना है। जितना डिस्ट्रैक्शन से बचा पाओगे उतनी गंदगी दिमाग में कम भरेगी, और माइंड जो है ना, माइंड जो सारी इन्फॉर्मेशन को प्रोसेस करता है ना, तो आपके पास में, माइंड के पास में ये गंदगी थोड़ी सी कम रहेगी ना, तो आपके जो माइंड है वो काफ़ी हल्का भी रहेगा। आप इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन को अपनी पढ़ाई को लेकर चलोगे तो फिर वो चीज़ें जल्दी जल्दी प्रोसेस भी हो पाएंगी, ठीक है ना। तो माइंड के अंदर कचरा डालना बंद करो और जो भी अपना गोल है उन्हीं चीज़ों को दिमाग में रखो और उसी के आसपास आगे चलते रहो और अपने हैबिट्स को प्रॉपरली मेंटेन करके और डिसिप्लिन वे में आगे बढ़ते रहना है, ठीक है। आगे आते हैं, स्टार्ट करेंगे आज का सेशन को। थोड़ा लंबा चौड़ा मोटिवेशन हो गया, लेकिन रोजाना के बेसिस पर आप सभी लोगों ने यहाँ पर काफ़ी जोर दिया है। पहले मैं मोटिवेशन देता नहीं था, लेकिन रोज़ाना कमेंट्स आते हैं, सर मोटिवेशन को कंटिन्यू रखो, रोज़ एक मोटिवेशन दे दिया करो। तो मैंने सोचा चलो इसमें कोई प्रॉब्लम वाली बात है भी नहीं, मैं कर सकता हूँ, तो मैं यहाँ पर आपके लिए इतना कर रहा हूँ, ठीक है। चलो आज हमारा जो सेशन है ना वो स्टार्ट होगा पीआईबी के आर्टिकल से। तो पीआईबी के अंदर प्राइम मिनिस्टर के ऑफिस से एक न्यूज़ निकल कर आती है। न्यूज़ यहाँ पर क्या निकल कर आती है कि पीएम ने जो हमारे पूरे साल की जो मीटिंग है, meeting of Nehru Memorial Museum Library and Society, तो इस पर्टिकुलर मीटिंग को चेयर किया है हमारे प्राइम मिनिस्टर ने, तो इस वजह से यहाँ पर ये आर्टिकल लगातार न्यूज़ में बना हुआ है। तो डिस्कस करेंगे Nehru Memorial Museum and Library Society आखिरकार है क्या, ठीक है ना। यहाँ से प्रीलिम्स में आपसे डायरेक्टली सवाल बन सकता है।
तो न्यूज़ क्या है, उस न्यूज़ को आप यहाँ पे भी पढ़ सकते हो, रेड कलर में आपको ये न्यूज़ दिखाई पड़ेगी। प्राइम मिनिस्टर ने रिसेंटली इस एनुअल जो जनरल मीटिंग होती है हर साल यहाँ पर जो इस पर्टिकुलर मीटिंग होती है, इस मीटिंग को यहाँ पर इन्होंने चेयर किया है और यहाँ पे इन्होंने जोर दिया है कि जो भी रिसर्चर हैं, स्कॉलरशिप हैं, उसको लोगों में और ज़्यादा बढ़ाया जाए। तो ये सारा डिस्कशन यहाँ पर किया गया। मैं आपको डायरेक्टली इंपॉर्टेंट पॉइंट के ऊपर लेकर चलता हूँ, डायरेक्टली यहाँ पर ऐसी चीज़ के ऊपर जहाँ पे एग्जामिनेशन में सवाल पूछा जाएगा। तो यहाँ पे Nehru memorial museum and library society की ही एक मीटिंग हुई थी जिसको यहाँ पे पीएम ने चेयर किया। आपसे सवाल जो पूछा जाएगा ना वो बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन से पूछा जाएगा, ये तो आपने न्यूज़ को समझ लिया है, लेकिन जब तक आपको नेहरू मेमोरियल म्यूजियम और लाइब्रेरी सोसाइटी के बारे में नहीं पता होगा तब तक आप कोई भी सवाल सॉल्व नहीं कर पाओगे। थोड़ा आओ इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। तो ये जो नेहरू मेमोरियल म्यूजियम लाइब्रेरी है ना, ये बेसिकली यहाँ पर एक ऐसा इंस्टीट्यूशन, एक ऐसी बॉडी है जो कि कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर में आती है, मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंदर में आती है। पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट जो कि आपको ध्यान में रखना है, ऐसे डायरेक्टली सवाल बनते हैं, मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंदर में ये बॉडी आती है। दूसरा यहाँ पर इस बॉडी को बनाया गया था 1964 में, प्राइम जो हमारे फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थे पंडित जवाहरलाल नेहरू जी, इनकी याद में यहाँ पर इसको बनाया गया था। ठीक है, अब लोकेशन की बात करें तो ये ऑफिस है कहाँ पर, ये जो पूरी पर्टिकुलर यहाँ पे बॉडी है कहाँ पर स्थित है, ये यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा दिल्ली के अंदर में। दिल्ली के अंदर में तीन मूर्ति हाउस पर यहाँ पर ये लोकेटेड देखने को मिलेगी ये वाली बॉडी। अब इसके अंदर जितना भी काम होता है इसका एडमिनिस्ट्रेशन किसके हाथ में है, तो हमारे प्राइम मिनिस्टर के हाथ में है। हमारे प्राइम मिनिस्टर बेसिकली इस बॉडी के प्रेसिडेंट की तरह काम करते हैं, सारी की सारी जो इस बॉडी की पावर्स है हमारे प्राइम मिनिस्टर के पास में देखने को मिलती हैं। अब इसी बॉडी से संबंधित एक सोसाइटी भी आती है जिसके बारे में मैंने आपको बताया था, N M M L L society. इसका मतलब क्या है, Nehru memorial museum and library society. तो ये जो सोसाइटी है ये क्या है, देखो इसका यहाँ पर जिम्मेदारी यह है कि जितने भी इंपॉर्टेंट डिसीजंस होते हैं इस मेमोरियल के रिगार्डिंग, इस बॉडी के रिगार्डिंग जो भी डिसीजंस होंगे वो सारे डिसीजंस यहाँ पर ये N M M L society लेता है। इसके अंदर अलग अलग यूनिट्स हैं, चार मेजर यूनिट्स यहाँ पे बनाए गए हैं। एक मेमोरियल म्यूजियम है, एक लाइब्रेरी है, फिर उसके बाद में सेंटर फॉर कंटेम्प्रेरी स्टडीज़ है और नेहरू प्लेनेटोरियम है। ये बेसिकली चार अलग अलग यूनिट्स आपको इस पर्टिकुलर बॉडी के अंदर देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, बात क्लियर हो गई। तो ये मैंने आपको यहाँ पर आर्टिकल समझा दिया है। तो न्यूज़ क्या था ये मैंने आपको समझा दिया कि पीएम मोदी ने यहाँ पर इसकी एक मीटिंग जो है इसको चेयर किया था, वो हमने यहाँ पर समझ लिया है। यहाँ पे जोर दिया है हमारे प्राइम मिनिस्टर ने कि इस प्रकार के इंस्टीट्यूशंस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है हम लोग को। साथ ही साथ में पीएम ने यहाँ पर जोर दिया है प्रधानमंत्री संग्रहालय के ऊपर में। प्रधानमंत्री संग्रहालय आपको पता होगा, ये बेसिकली यहाँ पर एक ऐसा इंस्टीट्यूशन बनाया गया है जहाँ पे भारत के जितने भी प्रधानमंत्री आपको देखने को मिलेंगे जब से देश आज़ाद हुआ है हमारा, उन सभी प्रधानमंत्रियों को ट्रिब्यूट दिया गया है, उनको श्रद्धांजलि देने के लिए प्रधानमंत्री संग्रहालय को भी बनाया गया है। तो उसके बारे में भी यहाँ पर रिसेंटली यह जिक्र किया गया था। बस बात यहाँ पर ध्यान ये रखनी है जो मैंने आपको बताया इस सोसाइटी के बारे में, इतनी सी इन्फॉर्मेशन अपने पास में रखना। ये जो इंस्टीट्यूशंस होते हैं इसमें एक बहुत बड़ा ये रोल होता है कि देखो जो भी यहाँ पर हमारा पूरा का पूरा इतिहास के अंदर सारा का सारा रिसर्च वर्क है वो सब यहाँ पर आपको आज भी स्टोर देखने को मिलता है, वो सब कुछ यहाँ पे रखा हुआ देखने को मिलता है। ठीक है, बात क्लियर हो गई। चलो जी आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। Indian Express के अंदर एक्सप्लेन सेक्शन पर इस आर्टिकल को पब्लिश किया गया है। यहाँ पे बात की जा रही है ब्राज़ील के स्टोरी के बारे में। ब्राज़ील के अंदर रिसेंटली इलेक्शन होते हैं, यहाँ पर एक नए प्रेसिडेंट बनकर आ जाते हैं। इससे पहले यहाँ पर बोल्सोनारो ये प्रेसिडेंट हुआ करते थे ब्राज़ील के, बट अब यहाँ पर जो नए प्रेसिडेंट आए हैं जिनका नाम है लूला, तो इनकी कहानी यहाँ पर समझाई गई है, बट हम लोगों को वो नहीं पढ़ना है। तो आप कहोगे कितनी बार पढ़ाओगे, आपने The Hindu के अंदर तो पढ़ा दिया है। ठीक है, मैंने The Hindu के अंदर आपको इंडिया ब्राज़ील के रिलेशंस ऑलरेडी पढ़ा दिए हैं, लेकिन आज मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ ब्राज़ील की लोकेशन को, क्योंकि ब्राज़ील की लोकेशन मैंने वैसे आपसे बोला है देखने के लिए मैप में, कई बार मैंने आपको The Hindu के अंदर मेंशन किया कि आप इसको प्लीज़ मैप में देखना। कई सारे लोगों ने देखा होगा, कई सारे लोगों ने नहीं देखा होगा, लेकिन ये न्यूज़ आर्टिकल इतना इंपॉर्टेंट हो चुका है कि मुझे भी फील हो रहा है कि इसको लेकर क्वेश्चन बन सकता है, तो मैं खुद से भी एक बार इसकी लोकेशन आपको बताऊंगा कि आखिरकार ब्राज़ील कहाँ पर स्थित है, या फिर आपसे सवाल जो बन सकता है वो किस प्रकार से बन सकता है। पहले मैं आपको एक वर्ल्ड मैप दिखाता हूँ। तो ये जो दुनिया का मैप है यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा हमारा महान भारत। इंडिया के कंपैरिजन में अगर आपको ब्राज़ील देखना है तो आपको चलना पड़ेगा साउथ अमेरिका में। तो साउथ अमेरिका जो कि यहाँ पर ये पूरा का पूरा एक कॉन्टिनेंट है, ठीक है। यहाँ पे जो साउथ अमेरिका है इसमें जो सबसे बड़ा देश आपको दिख रहा है यही है एग्जैक्टली ब्राज़ील। आपने अमेजन के जंगल के बारे में सुना होगा, दुनिया के सबसे बड़े जो जंगल हैं, वो जो जंगल है ना वो बेसिकली यहाँ पर ब्राज़ील के अंदर ही स्थित हैं, ठीक है। ब्राज़ील के आसपास के देश के अंदर भी फैले हुए हैं, लेकिन मेजर पोर्शन ब्राज़ील के अंदर आता है। तो ब्राज़ील न्यूज़ में क्यों है ये तो आपने समझ लिया इलेक्शंस की वजह से। अब थोड़ा सा लोकेशन के बारे में बात करते हैं। ब्राज़ील यहाँ पर पूरे साउथ अमेरिका का और साथ ही साथ में लैटिन अमेरिका का एक सबसे बड़ा देश है। इसकी कैपिटल है ब्राज़ीलिया, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये ब्राज़ील है, यहाँ पर इसकी कैपिटल ब्राज़ीलिया देखने को मिल जाती है। इसके आसपास कौन कौन से ओशन पड़ते हैं, तो इधर आपको इसके बराबर में अटलांटिक ओशन दिख रहा होगा, यानी कि ईस्टर्न साइड में अटलांटिक ओशन है। कई सारी कंट्रीज़ के साथ में बॉर्डर को शेयर करता है। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे Guyana, Venezuela, Colombia, Peru, Ecuador, sorry Ecuador नहीं है, पेरू है, इधर बोलीविया है, पैराग्वे है, उरुग्वे है, ये सारे देश यहाँ पर इसके साथ में बाउंड्रीज को शेयर करते हैं। फिर उसके बाद में आप देखोगे जो ब्राज़ील है ना, ये एक फाउंडिंग मेंबर भी है अलग अलग बॉडीज़ का। इंटरनेशनल लेवल पर आपने जी ट्वेंटी के बारे में सुना होगा, ब्रिक्स वाले ग्रुप के बारे में सुना होगा, यानी Brazil, Russia, India, China, South Africa. उसके बाद में Union of South America Nations के बारे में सुना होगा, मेरकोसुल सुना होगा। तो ये अलग अलग जो ग्रुप्स हैं, यूनाइटेड नेशन के बारे में सुना होगा। तो जितने भी जो ग्रुप्स हैं ना, ब्राज़ील इनका फाउंडिंग मेंबर है। बहुत इंपॉर्टेंट है ध्यान रखना कि ब्राज़ील यहाँ पर इन सभी का मेंबर्स है। जो न्यूज़ में ग्रुप्स हैं उनके बारे में बस इसके अलावा मत ध्यान रखना, इतने ग्रुप्स ध्यान रखना कि इनका पार्ट है ब्राज़ील। आगे आते हैं, ब्राज़ील का जो मैप है वो मैंने आपको दिखाई दिया है। यहाँ पर आपको अमेजन के जंगल देखने को मिल जाते हैं, वो हमने समझा। और अमेजन रिवर जो है ना, ये नदी भी यहाँ से बहती है। अमेजन रिवर की बात करेंगे तो ये साउथ अमेरिका की सबसे बड़ी नदी, एक लार्जेस्ट रिवर की कैटेगरी में इसको रखा गया है।
क्योंकि इसमें पानी भी बहुत ज़्यादा है, तो बेसिकली उस बेसिस पर यहाँ पर इसको एक लार्जेस्ट रिवर की कैटेगरी में रखा गया है। ये जो अमेजन नदी है ये कहाँ से बहती है? एंडीज माउंटेन से। एंडीज माउंटेन से निकल कर आती है और अटलांटिक ओशन तक बह कर जाती है। तो आप कहोगे इसको मैप में देखते तो सर अच्छा समझ में आता, मैं बिल्कुल समझ रहा हूँ। अब यहाँ पे इसको मैं मैप में ही दिखाता हूँ, ठीक है ना। यहाँ पर आपने देखा ये पूरा का पूरा हो गया ब्राज सॉरी साउथ अमेरिका। यहाँ पर आपको ब्राजील देखने को मिलेगा। अमेजन के जंगल जो ये ग्रीन कलर का मेन एरिया दिख रहा है ना, ये अमेजन के जंगल हैं। यहीं पर अमेजन की नदी बह रही है। ये जो आपको ब्लू कलर का पोर्शन दिख रहा है ना, ये साथ में ये बेसिकली अमेजन की नदी बहती हुई जा रही है। कहाँ से निकलती है? एंडीज माउंटेन से। एंडीज माउंटेन्स कहाँ पर हैं? तो बेसिकली यहाँ पर साउथ अमेरिका में, इधर वेस्टर्न साइड में आप देखोगे तो ये सारे के सारे एंडीज माउंटेन्स हैं। लाइन से यहाँ पर ये एंडीज माउंटेन्स बने हुए हैं। यही माउंटेन से, यही पहाड़ी से ये नदी निकल कर आती है और निकल कर आकर ये बहती हुई कहाँ पर जाती है? अटलांटिक ओशन में, क्योंकि यहाँ पर अटलांटिक ओशन है जैसा यहाँ पर मेंशन किया गया है, ठीक है। तो ये नदी एंडीज माउंटेन से निकली और यहाँ पर बह कर गई अटलांटिक ओशन तक। तो ब्राज़ील से भी बहकर जाती है, अमेजन के जंगल से बहकर जाती है, ध्यान रखना, ठीक है। बात हो गई। अब यहाँ पर ये जो रिवर है अमेजन, और अमेजन का जो पूरा बेसिन है ये ऐसा नहीं है केवल ब्राज़ील में है, ब्राज़ील के अलावा कई सारे देशों में फैला हुआ है। Bolivia, Brazil, Colombia, Ecuador, Guyana, Peru, Suriname, Venezuela जैसे इसके आसपास के देश हैं। मैं एक सेकेंड आपको दिखा देता हूँ। ये आपको यहाँ पर सारे के सारे देश देखने को मिलेंगे। इस पूरे एरिया में यहाँ पर ये जो जंगल है वो फैला पड़ा है, ठीक है। इस प्रकार से जंगल आपको देखने को मिलेगा, ना केवल ब्राज़ील में है, ब्राज़ील के साथ साथ इसके आसपास के देशों के अंदर भी फैला हुआ है, ठीक है। बात क्लियर हो गई। इतनी इन्फॉर्मेशन अपने पास में यहाँ पर ज़रूर से स्टोर करके रखनी है, आपसे सवाल बन सकता है क्योंकि अमेजन के जंगल लगातार न्यूज़ में बने हुए हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल, आपने थंबनेल देखा होगा, अलग अलग साड़ी के थंबल थंबनेल लगाया गया है। तो वो बेसिकली साड़ीज जो है ना अभी लगातार न्यूज़ में बनी हुई हैं। अगेन पीआईबी का ही आर्टिकल है। देखो अलग से आपको कहीं पर भी पीआईबी एनालिसिस या पीआईबी वीडियो को देखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसी वीडियो के अंदर मैं पीआईबी के ऊपर भी बहुत अच्छी तरीके से फोकस कर रहा हूँ। तो मैं गवर्नमेंट की जितनी भी वेबसाइट्स हैं उनके ऊपर अच्छी तरीके से फोकस करके चल रहा हूँ। तो मैं नहीं चाहता कि आपका कोई भी क्वेश्चन छूट जाए अगर वो एग्जामिनेशन में आता है। तो हर तरीके से अगर आप दोनों वीडियोस को फॉलो कर रहे हो, द हिंदू और Indian Express, तो आपको मज़ा आ जाएगा, आपके सारे Current Affairs कवर हो रहे होंगे। इवन इस वाले वीडियो में तो आपको प्रैक्टिस क्वेश्चन भी मिल गए हैं। द हिंदू के वीडियो में इतना टाइम नहीं मिलता है प्रैक्टिस क्वेश्चन लगाने का, बट इसमें मैं प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी लेकर चल रहा हूँ, तो आपकी टेस्ट सीरीज भी रोजाना के बेसिस पर आपको मिल रही है, ठीक है। बात क्लियर हो गई। और इसी बात पर अभी तक आपने वीडियो पे जो लाइक का बटन प्रेस नहीं किया है ना, वो प्रेस कर देना यार। एक टारगेट होता है, अब जितने भी लोग आप देख रहे हो इस समय वीडियो, एक एक लाइक का बटन दबा दोगे तो अभी वो 2000 का टारगेट पूरा हो जाएगा। लेकिन 2000 का टारगेट मैं रख तो रहा हूँ, आप इतना प्यार दे रहे हो कि तीन तीन हज़ार प्लस लाइक्स पहुँच रहे हैं, जो मैंने कभी एक्सपेक्ट भी नहीं किया था। तो यहाँ पर इस प्रकार से जो आपका सपोर्ट मिला इस वीडियो के प्रति, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैं यहाँ पर यही सपोर्ट देखकर और ज़्यादा मेहनत करने का मन करता रहता है यार। जब आपको देखता हूँ मैं, हाँ ग्रो कर रहे हो, है ना, काफ़ी कुछ लोग सुबह जाग रहे हैं मेरे लिए, वीडियोस के लिए जाग रहे हैं, तो फिर अपनी तरफ से भी मेरे को थोड़ा सा और ज़्यादा मेहनत करने का मन करता है और मैं कोशिश कर रहा हूँ अपनी साइड से, ठीक है।
चलो, जो अगला आर्टिकल ये बात करता है second phase of sari festival. एक साड़ी फेस्टिवल है जिसका नाम है विरासत। ध्यान रखना, आपसे पूछा जाए विरासत क्या है तो बता देना साड़ी फेस्टिवल है। तो साड़ी फेस्टिवल का जो सेकंड फेज है वो यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है, जिसके बारे में ये इन्फॉर्मेशन शेयर की गई है। तो मैं आपको समझाऊंगा डिटेल से, कई सारी साड़ीज़ के बारे में भी बताऊंगा। तो यहाँ पर क्या होने वाला है, third of January third of January से 17 जनवरी तक ये पूरा का पूरा न्यू दिल्ली के अंदर में जनपद में एक एग्जीबिशन लगाया जाएगा, पूरा मेला लगेगा। वहाँ पर अलग अलग प्रकार की साड़ीज़ वहाँ पे लगाई जाएंगी, वहाँ पे अलग अलग प्रकार की साड़ीज़ डिस्प्ले करी जाएंगी, उनको बेचा भी जाएगा, लोग खरीदेंगे भी। ठीक है, तो कहोगे इसमें ध्यान क्या रखना है, बस इतनी बात ध्यान रखना कि ये जो सारी फेस्टिवल है इसको ऑर्गेनाइज कौन करता है, इसको ऑर्गेनाइज करती है हमारी यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल। बस इतनी बात ध्यान रखना। जो आप देखते हो इतना सारा कंटेंट रोजाना होता है ना, इसमें से इंपॉर्टेंट जो बातें हैं ध्यान रखने वाली वो कुछ ही निकल कर आती हैं। ठीक है, तो क्या बात ध्यान रखनी है, मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल के अंदर में ये सारी फेस्टिवल यहाँ पर और मतलब इस फेस्टिवल को ऑर्गेनाइज करने वाली यही बॉडी है। साथ ही साथ में सारी फेस्टिवल जिसका नाम है विरासत, ये भी ध्यान रखना। फिर उसके बाद यहाँ पे बताया गया कि जो मेला लगेगा दिल्ली के अंदर में ना, इस मेले में अलग अलग प्रकार की जो साड़ी हैं वो यहाँ पर दिखाई जाएंगी, वो डिस्प्ले की जाएंगी। तो वो अलग अलग राज्यों से बिलोंग करने वाली साड़ियाँ होंगी। जैसे स्टेट्स की अगर हम लोग बात करें तो आंध्र प्रदेश की कुछ इंपॉर्टेंट साड़ी की वैरायटीज़ हैं, जैसे यहाँ पर उपदा जमधानी साड़ी हो गया, वेंकटागिरी जमदानी कॉटन हो गया, साड़ी कुपदम साड़ी हो गया, then Chirala silk cotton sari हो गया, मदवरम साड़ी हो गया, पोलावरम साड़ी हो गया। केरला के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट साड़ियाँ देखने को मिलेंगी, कसुवु साड़ी आपको देखने को मिल जाएगी। तेलंगाना के अंदर में पोचमपल्ली साड़ी, फिर सिद्धिपेत गो सिद्धिपेत गोला बमा साड़ी, नारायणपेत साड़ी आपको यहाँ पर तेलंगाना की देखने को मिलेगी। तमिलनाडु के अंदर ये कुछ साड़ी की अलग वैरायटीज़ है, कंचीपुरम सिल्क साड़ी, अरनी साड़ी, इस प्रकार से अलग अलग वैरायटीज़ है। महाराष्ट्र के अंदर में आप देखोगे पैठानी साड़ी, करवत काठी साड़ी, नागपुर कॉटन साड़ी। छत्तीसगढ़ के अंदर तुषार सिल्क साड़ी और चंपा ऑफ चंपा ये देखने को मिलेगा। मध्य प्रदेश में महेश्वरी साड़ी एंड चंदेरी साड़ी, गुजरात की है पटोला साड़ी, फिर उसके बाद में यहाँ पर कुच्ची साड़ी, फिर उसके बाद भुजोदी साड़ी, देन राजस्थान की यहाँ पर कोटा दोरिया साड़ी, उत्तर प्रदेश के अंदर आप देखोगे ललितपुरी साड़ी, देन उसके बाद में बनारस ब्रोकेड, देन यहाँ पर तंकोई कटवर्क जमदानी। फिर जम्मू एंड कश्मीर के अंदर पश्मीना साड़ी बहुत पॉपुलर है, क्वेश्चन बनने के चांसेस है, रिसेंटली न्यूज़ में था ये। बिहार के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा भागलपुरी सिल्क साड़ी, भवानभूति साड़ी, देन ओडिशा के अंदर में कोतपत साड़ी, गोपालपुर तासर साड़ी, देन ऐसे यहाँ पर आपको ओडिशा की कुछ और साड़ीज़ के बारे में मैंने बता दिया। वेस्ट बंगाल के अंदर जमदानी, संतीपुरी, तेंगाली, झारखंड के अंदर तुषार, गिच्चा सिल्क साड़ी, कर्नाटका के अंदर में एकल साड़ी, इस प्रकार की अलग अलग साड़ीज़ हैं। तो कहोगे ये सब ध्यान में रखनी है, ध्यान में मत रखना, देखो अभी याद करोगे तो हमेशा भूलोगे ही, इतना तो है, क्योंकि इतनी यहाँ पर मेमोरी कैपेबिलिटीज़ नहीं होती कि इतनी सारी चीज़ें ध्यान में रखी जाएँ। तो आपको ट्रिक बताता हूँ, ये चीज़ अपने पास में स्टोर करके रखो और कुछ चीज़ें ऐसी अलग से नोट करते हुए चलो कि भाई यहाँ पर कुछ ज़्यादा ज़्यादा टर्म्स हैं यहाँ पर, तो उसमें ये ध्यान रखना कि प्रीलिम से एग्जाम से एक दिन पहले रिवाइज करना है। तो हमेशा देखो सक्सेस होने के लिए एक आपको ट्रिक ये भी चाहिए, कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं कि हम हमेशा याद नहीं रख सकते, लेकिन अगर मैंने आज इसे छोड़ दिया, आज आप इसको छोड़कर चले गए, तो आपसे पूछा जा सकता है कि यहाँ पर कौन सी सारी कौन से स्टेट से बिलोंग करती है, क्योंकि सारी न्यूज़ में कहीं से ही क्वेश्चन बन सकता है। तो कहोगे सर इतनी सारी याद रख के कब तक याद रहेगा? मैं मैं जानता हूँ ये याद रखना मुश्किल हो जाएगा, लेकिन आप यहाँ पर एक कुछ टॉपिक का एक टॉपिक की लिस्ट ऐसी बनानी होगी जो कि आपको प्रीलिम से एक दिन पहले रिवाइज करना होगा। अब उसको भर मत देना पूरी तरह से, बस खाली यहाँ पर एक लिस्ट ऐसी भी होनी चाहिए कि प्रीलिम से मुझे एक दिन पहले रिवाइज करना है, उसी में यहाँ पर यह ऐड करना है। एक दिन पहले पढ़ के जाओगे तो तो याद रहेगा ना। यही एक ट्रिक होती है कि जब बहुत कुछ एक, एक साथ आ जाता है ना, टेबल वगैरह जब बहुत कुछ आ जाती है, तो उसको यहाँ पे क्या करना होता है, एक हम लोग अलग से चार्ट मेंटेन करके चलते हैं जहाँ पर प्रीलिम से कुछ घंटे पहले हमें वो पढ़कर जाना है, ठीक है ना, इससे हमें याद भी रहता है। आई होप आपको ये बात क्लियर हो रही होगी। चलो आगे आते हैं, फिलहाल नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं, sorry next important news article पर। अगला आर्टिकल बात करता है असम से, यहाँ पर न्यूज़ निकल कर आती है। खैर वैसे Indian Express के अंदर एक्सप्लेन सेक्शन पर इस आर्टिकल को समझाया गया है। क्या बोलता है, असम ने यहाँ पर एक स्टेटमेंट दिया, असम के चीफ मिनिस्टर ने यह बोला है कि पहली बार पिछले कुछ सालों में पहली बार ऐसा देखने को मिला कि साल 2022 के अंदर असम के अंदर में एक भी राइनो की हंटिंग नहीं की गई है, एक भी राइनो की पोचिंग नहीं हुई है। पहली बार ऐसा हुआ है। इस वजह से यहाँ पर राइनोज जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। हम यहाँ पर कवर करेंगे इंडियन राइनोज के बारे में, इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ, उसको बहुत ध्यान से सुनना है। तो न्यूज़ क्या है ये तो मैंने आपको बता दिया है ऑलरेडी कि असम के चीफ मिनिस्टर ने हाल ही में अनाउंसमेंट किया है कि देखो 2022 के अंदर कोई भी राइनोस की पोचिंग वगैरह नहीं की गई है, कोई भी राइनोस की हंटिंग वगैरह नहीं हुई है। तो अब मैं आपको डायरेक्टली पॉइंट पर लेकर आता हूँ, यानी एग्जाम में क्या पूछा जाएगा। सबसे पहले आपको ध्यान रखना है राइनोस भारत में कहाँ कहाँ पर पाए जाते हैं। जब हम बात करते हैं इंडियन राइनोस की तो इसका साइंटिफिक नेम है राइनोसेरस यूनिकॉर्निस। ये वाला राइनो आपको देखने को मिलेगा। ये पाया जाता है ब्रह्मपुत्रा वैली पर, प्लस नॉर्थ बंगाल के कुछ हिस्से में, साथ ही साथ में सदर्न नेपाल के कुछ हिस्से में भी पाया जाता है। कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें तो इसका यहाँ पर जो सींग है ना, एक सींग वाला ये गैंडा होता है जो इंडिया में पाया जाता है, और इसका जो एक सींग होता है ये 60 सेंटीमीटर तक ग्रो कर सकता है। इसकी स्किन जो है ना, जो खाल है वो भी बहुत ज़्यादा मोटी होती है, सभी को पता है। अब आता है एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, यहाँ पे ये चीज़ आपको बहुत ध्यान में रखनी है, यहाँ से क्वेश्चन आएगा ही आएगा। कंजर्वेशन, कंजर्वेशन का मतलब यहाँ पर यह है कि जो ये इंडियन राइनो है ना, इनको वल्नरेबल कैटेगरी के अंदर रखा गया है, ठीक है ना, यानी कि इनको किस प्रकार से हम प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवा रहे हैं। तो हमेशा जानवरों को लेकर उसका आईयूसीएन स्टेटस पूछा जाता है। तो आईयूसीएन रेड लिस्ट में ये जो राइनो है, इंडियन राइनो, ये बेसिकली वल्नरेबल कैटेगरी में है। वल्नरेबल कैटेगरी में मतलब है कि ज़्यादा खतरे में भी नहीं है, लेकिन यहाँ पर फिर भी इसकी पॉपुलेशन जो है वो लगातार कम हुई है। इवन हमारे पास में जो वर्ल्ड वाइड की, वर्ल्ड, वर्ल्ड वाइड की जो यहाँ पर रिपोर्ट है वो ये बोलती है कि इंडिया के अंदर में आज के समय में लगभग 3700 के आसपास इंडियन राइनोज देखने को मिल जाएंगे, 3700 के आसपास इंडियन राइनोज हैं। और सबसे ज़्यादा जो राइनोज की पॉपुलेशन है वो कहाँ पर है, वो असम के काजीरंगा नेशनल पार्क में है। Very very important, Kaziranga national park में लगभग दो हज़ार 613 के आसपास यहाँ पर इन राइनोज की पॉपुलेशन देखने को मिलेगी। ये बेसिकली यहाँ पर एक सेंसस के अकॉर्डिंग बताया गया है, वो सेंसस जो कि बिल्कुल लेटेस्ट है, मार्च 2022 में निकाला गया था, ठीक है। बाकी कुछ और 250 से ज़्यादा कुछ और राइनोस पाए जाते हैं ओरंग, पोबितोरा और मानस पार्क के अंदर भी, ठीक है। राइनो को खतरा यह हुआ है कि लंबे समय से इनकी पोचिंग की जाती है, इनकी हंटिंग की जाती है। इवन यहाँ पर जो इनका एक सींग होता है ना, उस सींग के लिए यहाँ पर हंटिंग की जाती है। इवन यहाँ पर आप देखोगे चाइना के अंदर दवाइयों के अंदर इन राइनोस का इस्तेमाल किया जाता है कई सारी बीमारियों को ठीक करने के लिए, जैसे कोई सारी बीमारियाँ हो गई हैं, कैंसर जैसी बीमारी को ठीक करने के लिए भी यहाँ पर इसका इस्तेमाल किया जाता है। वियतनाम के अंदर में जो राइनो का सींग है ना, इसको यहाँ पर एक स्टेटस सिंबल की तरह भी यहाँ पर देखते हैं। तो अलग अलग कंट्रीज़ में राइनोस के अलग अलग यूज़ देखने को मिलेंगे। इस वजह से काफ़ी सारे देशों के अंदर इनकी पोचिंग भी होती है और इंडिया से भी यहाँ पर पोचिंग करके इनको इलीगल तरीके से इनकी तस्करी भी देखने को मिलती है। बात क्लियर हो गई। अब हम बात कर रहे थे राइनोस की, तो भारत में कौन सा राइनो पाया जाता है? Greater one horn rhino, Indian rhino भी बोलते हैं। वो इंडिया में पाया जाने वाला राइनो कौन सा है? ये वाला। बाकी दुनिया में जितने भी राइनोस पाए जाते हैं ना, वो बेसिकली पांच प्रकार के हैं। एक तो होता है ब्लैक राइनो, एक होता है व्हाइट राइनो, एक होता है सुमत्रन राइनो, एक होता है लेसर वन हॉर्न राइनो और एक होता है ग्रेटर वन हॉर्न राइनो। तो आपसे पूछा जाए कि लेसर वन हॉर्न राइनो और ग्रेटर वन हॉर्न राइनो कौन सा इंडिया में पाया जाता है? ग्रेटर वन हॉर्न राइनो, जिसका सींग जो आगे का है वो थोड़ा सा बड़ा होता है, नाम से ही पता चल रहा है ग्रेटर वन हॉर्न राइनो। ठीक है, बात क्लियर हो गई ना। चलो आगे आते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल पर। सावित्री बाई फुले जी लगातार न्यूज़ में बनी हुई हैं, तो क्यों न्यूज़ में बनी हुई है मैं आपको यहाँ पर समझाता हूँ। एक न्यूज़ आर्टिकल जो है वो यहाँ पे पब्लिश हुआ है। अब यार मैं न्यूज़ आर्टिकल लाना लगाना भूल गया हूँ, ठीक है ना, चलो कोई बात नहीं। वैसे Indian Express का ही एक्सप्लेन सेक्शन पर यहाँ पर आर्टिकल आया है सावित्री बाई फुले जी को लेकर। ये जो आपको पिक्चर दिख रहा है ये इन्हीं पर्सनैलिटी का है। तो ये न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि हाल ही में प्राइम मिनिस्टर ने अभी यहाँ पर सावित्री बाई फुले जी को इनकी बर्थ एनिवर्सरी के ऊपर श्रद्धांजलि दी है। तो कौन थी सावित्री बाई फुले, समझते हैं। देखो यहाँ पर ये बेसिकली एक ऐसी पर्सनैलिटी थी जिन्होंने यहाँ पर महिला की एजुकेशन के ऊपर काम किया, उनकी इक्वालिटी, उनको इक्वालिटी देने का काम किया, उनके जस्टिस के लिए काम किया। इस वजह से सावित्री बाई फुले जी को यहाँ पर आप कह सकते हो इंडिया का पहला वेमेन टीचर की तरह भी देखने को मिलता है। तो इंडिया की फर्स्ट वेमेन टीचर थी सावित्री बाई फुले, ध्यान रखना। उसके बाद में जो दलित, ये बेसिकली यहाँ पर एक दलित वेमेन थी जो कि माली कम्युनिटी से बिलोंग किया करती थी। इनका जन्म होता है 3 जनवरी 1831 में नायगांव के अंदर में, खासकर सातारा डिस्ट्रिक्ट के अंदर में। इस वजह से जो अभी रिसेंटली 3 जनवरी निकली है ना, तो उसी दिन पर यहाँ पर इनकी बर्थ एनिवर्सरी जो है वो अभी यहाँ पर सेलिब्रेट की गई है। उसके बाद में 1840 में यहाँ पर क्या होता है कि जब ये 9 साल की होती हैं तो इनकी शादी कर दी जाती है ज्योतिराव जी से। ज्योतिराव जी जो कि यहाँ पर महात्मा ज्योतिबा फूले के नाम से यहाँ पर जाने जाने जाते हैं, ठीक है ना। ये भी बेसिकली एक सोशल रिफॉर्मर थे और जो जातिवाद वगैरह इसके पूरी तरह से अगेंस्ट में थे।
ठीक है, तो इन्होंने यहाँ पर क्या किया, ज्योतिबा फुले जी ने यहाँ पर आ, अपनी वाइफ को यहाँ पर पढ़ाया, यानी कि सावित्रीबाई फुले जी को यहाँ पर पढ़ाया, इनको एजुकेट किया, पहले घर पे ही पढ़ाया, फिर बाद में यहाँ पर इन्होंने यहाँ पर इनको ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशन के अंदर भेजा। तो इनकी पढ़ाई के पीछे इनके हस्बैंड का एक बहुत बड़ा योगदान आपको देखने को मिलेगा। बाकी इंडिया का जो पहला गर्ल स्कूल है वो भी यहाँ पर इन्होंने ही बनाया था, ध्यान रखना। जो इंडिया का पहला गर्ल स्कूल है वो बनाया गया था भिड़ेवाड़ा में, जो कि पुणे के अंदर है। ये 1948 में किया गया था। यह पहला गर्ल स्कूल था भारत के अंदर में, जिसको यहाँ पर सावित्रीबाई फुले जी ने बनाया था। ठीक है, बाकी यहाँ पर इनका एज अ सोशल रिफॉर्मर भी काफ़ी बड़ा रोल देखने को मिलेगा। 1852 में इन्होंने यहाँ पर एक आप कह सकते हो ऑर्गेनाइजेशन बनाया जिसका नाम था महिला सेवा मंडल। वीमेन की हेल्प करने के लिए महिला सेवा मंडल बनाया गया सावित्रीबाई फुले जी के थ्रू। फिर 1860 में 1860 में यहाँ पर इन्होंने क्या किया, देखो जो विडोड वेमेन हुआ करती, जो विधवा महिला हुआ करती थी, उनके जो बाल वगैरह काट दिया किया जाता था उस समय पर, तो उस चीज़ के यहाँ पर अगेंस्ट में ये थी, उस चीज़ के अगेंस्ट में यहाँ पर इन्होंने स्ट्राइक की है। देन उसके बाद में इन्होंने यहाँ पर एक और जो उस समय पर प्रेग्नेंट विडोज हुआ करती थी, यानी कुछ ऐसी विधवा महिलाएं जो कि यहाँ पर पेट्स हैं, प्रेग्नेंट हैं, तो उनके प्रति बहुत डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव हुआ करता था, तो उस चीज़ के खिलाफ यहाँ पर इन्होंने काफ़ी ज़्यादा लड़ाइयाँ लड़ी हैं। साथ ही साथ में इन्होंने यहाँ पर जो बच्चियों को मार दिया जाता था उस चीज़ के खिलाफ यहाँ पर लड़ाइयाँ लड़ी हैं। तो वो सारा काम यहाँ पर ज्योतिबा यहाँ सॉरी सावित्रीबाई फुले जी के थ्रू यहाँ पर किया गया है। साथ ही साथ में इन्होंने जो बेसिकली यहाँ पर इंटर कास्ट मैरिज है इसको सपोर्ट किया। साथ ही साथ में जो विडो रीमैरिज यानी कि कोई महिला विधवा है तो उसकी वापस से शादी करवाई, इनका जो कॉन्सेप्ट है यहाँ पर इस चीज़ को यहाँ पर उन्होंने सपोर्ट किया। जो बाल विवाह है इसके अगेंस्ट में ये थी, सती सिस्टम, डाउरी सिस्टम, इनके सब के अगेंस्ट में यहाँ पर ये थी। तो ऐसा यहाँ पर इनका एक बहुत बड़ा रोल रहा है इतिहास के अंदर में। फिर 1873 की अगर हम लोग बात करें तो इन्होंने सत्याशोधक समाज को बनाया था। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, आपसे डायरेक्टली पूछा जाएगा कि इन्होंने सत्याशोधक समाज को स्टेब्लिश किया था, सेटअप किया था। तो यहाँ पर सावित्रीबाई फुले जी ने ही यहाँ पर इनको सेटअप किया था। कुछ इंपॉर्टेंट वर्क्स और हैं इनके, जैसे यहाँ पर इन्होंने अपनी जो पहली कलेक्शन है कविताओं की वो यहाँ पे पब्लिश की थी, जिसका नाम था काव्य फुले। ठीक है ना। ये बेसिकली उस समय पर तेईस साल की हुआ करती थी जब इन्होंने अपनी कविताओं के जो कलेक्शन है इसको पब्लिश किया था। उसके साथ साथ इन्होंने बाद में भवन काशी सुबोध रत्नाकर, यानी इसको हम ओशन ऑफ प्योर जेम्स के नाम से भी जानते हैं, फिर इसको भी पब्लिश किया। यानी क्या क्या इन्होंने लिखा है, इनके लिटरेरी वर्क्स क्या हैं, तो एक काव्य फूले है, दूसरा यहाँ पर भवन काशी सुबोध रत्नाकर। ध्यान रखना ये दो इंपॉर्टेंट वर्क्स हैं जो कि इनके थ्रू किए गए थे। ठीक है, बात क्लियर हो गई। तो यहाँ से भी सवाल बनने के काफ़ी सारे चांसेस हैं। चलो अगले आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल बात करता है डीलिमिटेशन इन इंडिया के बारे में। अब आपको पता होगा कि जो डीलिमिटेशन है बेसिकली वो क्या होता है, चलो नहीं पता है तो मैं अभी आपको समझा दूंगा। बेसिकली अभी असम काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है डीलिमिटेशन की वजह से। तो न्यूज़ ये निकल कर आती है कि 27 दिसंबर 2022 यानी पिछले साल 27 दिसंबर की बात है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने असम के अंदर में जो डीलिमिटेशन है वो स्टार्ट कर दिया है। ठीक है ना। जो सेंसस डेटा यानी कि जो जनगणना 2001 वाली थी, इसी डेटा का यूज़ करके वहाँ पर डीलिमिटेशन किया जा रहा है।
और इस कमीशन ने यहाँ पर ये चीज़ें स्टार्ट करी हैं। तो हमें समझना होगा इस आर्टिकल के तहत कि आखिरकार डिलिमिटेशन क्या होता है। आपसे सवाल बन सकता है डिलिमिटेशन के बारे में। अगर हम इलेक्शन कमीशन के अकॉर्डिंग बात करें तो जो डिलिमिटेशन वर्ड है ना, ये क्या बात करता है, इसका इसका मतलब है ये डिलिमिटेशन बेसिकली एक प्रोसेस है of fixing limits boundaries of territorial constituencies in a country और a province having a legislative body. मतलब क्या है मैं आपको समझाता हूँ। सपोज यहाँ पर देखो, मान लो कोई एक राज्य है, ठीक है ना। अब होता क्या है कि उस राज्य के अंदर वैसे सभी जगह पर पूरे भारत भर में जो पॉपुलेशन है वो पहले के कंपैरिजन में काफ़ी तेज़ी से बदली है, है ना। जो पॉपुलेशन आज से 20 साल पहले थी वैसी थोड़ी ना है, आज के समय पर जनसंख्या काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है। तो जब बढ़ चुकी है तो लोगों को क्या करना है, लोगों को एक प्रॉपरली रिप्रेजेंटेशन मिलना चाहिए, है ना। लोगों को बेसिकली ये चाहिए कि उनकी आवाज़ यहाँ पर जो भी उनके मुद्दे हैं वो पार्लियामेंट के अंदर उठाए जाएँ। तो बेसिकली लोगों के ऊपर जो एम एल एज वगैरह है ना, एम पीज़ एम एल एज जो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं, वो प्रॉपरली होने चाहिए, है ना। तो होता क्या है कि जैसे जैसे पॉपुलेशन बदल जाती है तो पॉपुलेशन बदल जाती है तो मान लो यहाँ पर एक जगह यह है, एक जगह यह है, यहाँ पर जनसंख्या थोड़ी सी है, यहाँ पर जनसंख्या थोड़ी ज़्यादा हो गई है। तो क्या होगा, यहाँ पर तो चलो एक एम एल ए चल जाएगा, यहाँ पर फिर आपको दो एम एल ए करने पड़ेंगे, यानी कि सीट्स को एडजस्ट करना पड़ेगा, ठीक है ना। यहाँ पर जो सीट्स होती हैं उनको एडजस्ट करना पड़ेगा ताकि सभी लोगों को एक इक्वल रिप्रेजेंटेशन मिल सके। समझ लो इस बात को। ये इसी वजह से हम लोग क्या करते हैं, डिलिमिटेशन करते हैं। तो इंडियन कॉन्टेक्स्ट में बात करें तो इस बेसिस पर क्या किया जाता है, जो लोकसभा और लेजिस्लेटिव असेंबली होती है ना, जो हमारी विधानसभा होती है, लोकसभा होती है, इनके अंदर हम लोग क्या करते हैं, जो इनकी सीट्स वगैरह होते हैं वो चेंज करते हैं, वो बेसिकली यहाँ पर बदली जाती हैं पॉपुलेशन के बेसिस पर। इसी को हम लोग डीलिमिटेशन बोलते हैं। पहले पॉपुलेशन कम थी तो लोगों के ऊपर एमपीज एमएलएज कम हुआ करते थे, बट अब पॉपुलेशन बढ़ चुकी है तो लोगों के लिए एमपीज एमएलएज की संख्या भी बढ़नी चाहिए। तो वो क्या होगा, बेसिकली उसको हम रीड्रॉ करते हैं, सीट्स को वापस से ड्रॉ करते हैं। तो इसके इसी प्रोसेस को हम लोग डीलिमिटेशन बोलते हैं। यहाँ पर सीट्स बढ़ भी सकती हैं, कम भी हो सकती हैं, जैसा उस रीजन के अंदर स्थिति होगी उसके हिसाब से काम किया जाएगा। तो इस प्रोसेस के अंदर में क्या होता है, जो नंबर ऑफ सीट्स हैं जो कि एक पर्टिकुलर राज्य को दी गई है, यूनियन टेरिटरी को दी गई है लोकसभा के अंदर में या लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर में, वो वेरी कर सकती हैं, ऊपर नीचे यहाँ पर वो सीट्स हो सकती हैं। तो डिलिमिटेशन क्यों चाहिए? डिलिमिटेशन इसलिए चाहिए था क्योंकि बेसिकली यहाँ पर क्या होता है, पॉपुलेशन चेंज होती रहती है, तो इस वजह से उनको एक प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन चाहिए। दैट is why हमें भी डिलिमिटेशन चाहिए होता है, ठीक है ना। ये डिलिमिटेशन करना पड़ता है। तो असम के अंदर ये डिलिमिटेशन अभी के समय पर किया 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 जा रहा है। बाकी अभी हम संवैधानिक प्रोविजंस देखें, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर क्या क्या प्रोविजंस हैं इसको लेकर, तो आर्टिकल 82 और आर्टिकल 170 जो है हमारे संविधान का, ये पार्लियामेंट को पावर देता है कि पार्लियामेंट लोकसभा और लेजिस्लेटिव असेंबली की जो सीट्स हैं इनको रीएलोकेट कर सकती है, एडजस्ट कर सकती है वापस से। जो भी कम ज़्यादा करनी होगी वो सारी की सारी जो पावर है वो हमारी पार्लियामेंट के पास में होगी। और यही पार्लियामेंट ने क्या किया है, डिलिमिटेशन कमीशन एक्ट को बनाया है और इसी के बेसिस पर हमारे पास में डिलिमिटेशन कमीशन आ जाता है। तो इस कमीशन का ही काम होता है पूरी तरह से इस पूरे डिलिमिटेशन प्रोसेस को कहीं पर भी करना, ठीक है ना। जैसे अभी यहाँ पर आपको जम्मू एंड कश्मीर में देखने को मिला था, तो जो पार्लियामेंट है इन्होंने यहाँ पर एक डिलिमिटेशन कमीशन एक्ट को बनाया, लगभग 1952 में ये एक्ट आया था। फिर उसके बाद में आप कह सकते हो 1962 में, 1972 में, फिर 2002 के अंदर। तो आप कह सकते हो लगभग चार बार इस प्रकार से जो डिलिमिटेशन है वो देखने को मिलेगा। 1981 और 1991 में डिलिमिटेशन एक्ट नहीं आया था, ये आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है। हर जनगणना में, हर जनगणना के बाद यहाँ पर डिलिमिटेशन कमीशन को बैठाया जाता है, जो कि बेसिकली जनगणना के बाद में आपको पॉपुलेशन का पता चलेगा। तो उस पॉपुलेशन के हिसाब से जो राज्य की यहाँ पर लोकसभा के अंदर जो सीट्स हैं बेसिकली, है ना, इसकी लेजिस्लेटिव की जो लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर जो सीट्स हैं उनको वापस से रीड्रॉ किया जाता है, वापस से यहाँ पर चेंज किया जाता है, उसको रीएडजस्ट किया जाता है। तो प्रेजेंट टाइम पर जो डिलिमिटेशन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा ये 2001 के सेंसस के बेसिस पर होता है। 2001 की जो जनगणना हुई थी उसके बेसिस पर यहाँ पर किया जाता है। अगला जो डिलिमिटेशन कमीशन बैठेगा वो सेटअप होगा, वो 2026 के बाद में सेटअप होगा, आप कह सकते हो कंट्री लेवल पर हम ऐसा कह सकते हैं। ठीक है, बात क्लियर हो गई। फिर उसके बाद में आर्टिकल 330 और आर्टिकल 332 भी आपको यहीं पर डिलिमिटेशन को लेकर कई सारी बातें बताता हुआ देखने को मिलता है। ये जो संविधान के आर्टिकल 330 और आर्टिकल 332 है, ये क्या बोलते हैं कि जो रिजर्व सीट है शेड्यूल्ड कास्ट के लिए, शेड्यूल्ड ट्राइब्स के लिए, लोकसभा के अंदर, लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर, इन सीट्स को भी रिफिक्स किया जा सकता है, इन सीट्स के नंबर भी यहाँ पर चेंज किए जा सकते हैं इस डिलिमिटेशन के बाद में। तो ये डिलिमिटेशन पूरी तरह से लागू करने के लिए या इसको पूरी तरह से कंप्लीट करने के लिए कमीशन बनाया जाता है, डिलिमिटेशन कमीशन। तो डिलिमिटेशन कमीशन बेसिकली एक हाई पावर्ड कमेटी है, ये ध्यान रखना, इसी की जिम्मेदारी है। इस कमीशन के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट मेंबर्स होंगे, इस कमीशन को अपॉइंट किया जाता है हमारे प्रेसिडेंट के थ्रू, और ये कमीशन इलेक्शन कमीशन के साथ में मिलकर काम करता है। इस कमीशन में एक रिटायर्ड और वर्किंग सुप्रीम कोर्ट जज हो सकते हैं, यानी कि सुप्रीम कोर्ट के एक रिटायर्ड या वर्किंग कोई भी जज हैं तो इनको हम चेयरपर्सन बनाते हैं। इलेक्शन कमिश्नर भी इसका हिस्सा होते हैं और स्टेट इलेक्शन कमिश्नर्स भी इसका हिस्सा होते हैं। ये सब लोग मिलकर डिलिमिटेशन कमीशन को लीड करते हैं। और यहाँ पर जो भी कमीशन का ऑर्डर आता है कि भाई यहाँ पर इस प्रकार से बदलाव होना है, यहाँ की सीट्स इस प्रकार के इस प्रकार से रीएडजस्ट होनी है, जो भी कमीशन का ऑर्डर होगा वो बेसिकली यहाँ पर कोर्ट के सामने चैलेंज नहीं किया जा सकता, कोर्ट के साथ में आप कह सकते हो कोई क्वेश्चनिंग नहीं की जा सकती। ये बात क्लियर हो गई। तो ये न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि अभी असम के अंदर में यहाँ पर क्या किया जा रहा है, डिलिमिटेशन जो कमीशंस हैं, बेसिकली इलेक्शन कमीशन ने ही ये डिलिमिटेशन को स्टार्ट कर दिया है। यहाँ की जो असम की जो असेंबलीज आपको देखने को मिल जाती है, है ना, इसके अंदर डिलिमिटेशन को स्टार्ट किया गया है। ये बेसिकली 2001 का जो जनगणना है उसी का डेटा इस्तेमाल करके हम लोग क्या करेंगे, सीट्स को रीएडजस्ट करेंगे असम के अंदर में, वो बात यहाँ पर बोली जा रही है। ठीक है, तो आई होप आपको यहाँ पर ये डिलिमिटेशन के बारे में समझ में आ गया है, डिलिमिटेशन कमीशन क्या है ये आपको समझ में आ गया है, इस कमीशन के अंदर कौन कौन लोग होते हैं ये आपको समझ में आ गया है। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अगला आर्टिकल बात करता है स्मार्ट प्रोग्राम फॉर आयुर्वेदा के बारे में। तो आपने थंबनेल में देखा होगा आयुर्वेदा के बारे में थोड़ा सा मेंशन कर रखा है। तो हुआ क्या है कि हाल ही में जो National Commission for Indian System of Medicine है और साथ ही साथ में हमारी सेंट्रल काउंसिल फॉर रिसर्च है इन आयुर्वेदिक साइंस, ये दो इंपॉर्टेंट बॉडीज़ हैं, दो इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशंस हैं जो कि मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के अंडर में है। इन दोनों ने मिलकर अभी स्मार्ट प्रोग्राम को लॉन्च किया है। स्मार्ट की फुल फॉर्म है scope for mainstreaming Ayurveda research in teaching professionals programme. Teaching professionals तक यहाँ पर इसका फुल फॉर्म देखने को मिलेगा। तो बेसिकली यहाँ पर जो स्मार्ट प्रोग्राम है इसका मकसद है कि हम लोग आयुर्वेदा के मामले में जो रिसर्च है उसको और ज़्यादा बूस्ट कर सकें और ज़्यादा बढ़ा सकें। आयुर्वेदा कॉलेज हॉस्पिटल्स के माध्यम से इसके ऊपर रिसर्च और ज़्यादा की जा सके। ये हमारा मेजर फोकस है स्मार्ट प्रोग्राम के अंदर में, ध्यान रखना। इसका काम है आयुर्वेदा की रिसर्च फील्ड को और ज़्यादा आगे प्रमोट किया जा सके, इसको और ज़्यादा सपोर्ट किया जा सके, जो लोगों के नए नए आइडियाज़ हैं उनको और ज़्यादा प्रमोट किया जा सके। तो आपसे पूछा जाए स्मार्ट प्रोग्राम किस चीज़ के लिए है, ध्यान रखना आयुर्वेदा सेक्टर के लिए इस प्रोग्राम को लेकर आया गया है। नाउ आते हैं अब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट की तरफ, वो है प्रीलिम्स रैपिड फायर। देखो पहले तो तीन चार में कुछ क्वेश्चन डिस्कस करूंगा, यानी कुछ ऐसे क्वेश्चन जो इसके आंसर मैंने अभी आपको नहीं बताए, वो क्वेश्चन बेसिकली अभी यहाँ पर इस वीडियो में डिस्कस नहीं किए गए हैं। फिर उसके बाद जो है ना मैं आपको कुछ क्वेश्चन दूंगा खुद की प्रैक्टिस के लिए, आपको वो खुद अटेम्प्ट करने हैं। लेकिन पहले यहाँ पर एक चीज़ ये ध्यान रखना, एक आप कह सकते हो टॉपिक जगह ज़रा न्यूज़ में है जिसका नाम है Mudwani, Mudwani dam eco park. Mudwani dam eco park लगातार न्यूज़ में बना हुआ है। कारण क्या है मैं आपको समझाऊंगा। तो पूछा यह जाता है कि जो ये डैम इको पार्क है ये कौन से राज्य में स्थित देखने को मिलेगा, ओडिशा में, मध्य प्रदेश में, आंध्र प्रदेश में या फिर तमिलनाडु में। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, मध्य प्रदेश के अंदर आपको यहाँ पर यह मुडवानी डैम इको पार्क देखने को मिलेगा। तो आपसे डायरेक्टली यहाँ से सवाल बन सकता है। रिसेंटली यहाँ पर ये इको पार्क न्यूज़ में है, क्यों? क्योंकि जो मिनिस्ट्री ऑफ कोल है ना, इन्होंने यहाँ पर ये कहा है कि देखो यहाँ पे जो माइन एरियाज हैं वो यहाँ पे जो रिजर्व्स वगैरह हैं, जहाँ पे भी खनन होता है रिजर्व्स का, वो सब खत्म हो चुके हैं। तो अब यहाँ पर क्या कर सकते हैं, हम इस पर्टिकुलर एरिया को इको पार्क में डेवलप कर सकते हैं। Water sports, mine tourism, golf grounds, ये सारी चीज़ें यहाँ पर चीज़ें ऐड की जा सकती हैं। इससे क्या होगा, लोग घूमने भी आएंगे, तो उस पर्टिकुलर एरिया से जो एरिया बंजर हो चुका है, इससे यहाँ पर काफ़ी सारा रेवेन्यू जनरेशन भी होता हुआ नजर आएगा। ठीक है, तो इन्होंने यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ कोल ने क्या किया, कुछ माइन एरियाज को क्या कर दिया, कन्वर्ट कर दिया है इको पार्क के अंदर में। इस वजह से यहाँ पर यह है न्यूज़ में बना हुआ है। तो basically Mudwani dam eco park news में बना हुआ है, तो आपने ध्यान रखना होगा मुडवानी डैम इको पार्क कहाँ पर है। ये इको पार्क आपको इस प्रकार से दिखाई पड़ेगा, ये इको पार्क है मध्य प्रदेश के अंदर, आपसे डायरेक्टली सवाल बन सकता है। ठीक है ना। नेक्स्ट एक और क्वेश्चन है, यहाँ पर बात की गई है FAME India phase two scheme के बारे में, जो कि इलेक्ट्रिक व्हीकल को लेकर स्कीम चलाई गई है ना, उसी के बारे में। क्वेश्चन क्या है, with reference to FAME India phase two scheme दो स्टेटमेंट्स आपको दिए गए हैं, बताना यह है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट ये बोलता है कि जो इस पर्टिकुलर स्कीम की इंप्लीमेंटिंग एजेंसी है, कौन इसको लागू करती है, डिपार्टमेंट ऑफ हैवी इंडस्ट्री। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि जो फेज टू है फेम इंडिया स्कीम का, इसको एक्सटेंड कर दिया गया है दो साल के लिए, यानी कि इकतीस मार्च 2022 के बाद भी दो साल तक ये स्कीम चलती रहेगी। बताओ कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर सही है FAME India phase two scheme को लेकर। अगर आपने पढ़ा है, वैसे The Hindu के अंदर मैंने पढ़ा है इस स्कीम के बारे में, तो इस क्वेश्चन का आंसर आप दे सकते हो।
तो इसका सही उत्तर है option number C, both one and two. तो दोनों के दोनों यहाँ पर स्टेटमेंट्स आपको सही देखने को मिलेंगे। आओ मैं आपको थोड़ा सा इसके बारे में बताता हूँ। तो न्यूज़ क्या निकल कर आई है, अभी रिसेंटली 50 जो इलेक्ट्रिक बसेस हैं वो दिल्ली के अंदर लॉन्च करी गई हैं इस FAME India phase two scheme के माध्यम के, इस स्कीम के सपोर्ट से। इस वजह से यहाँ पर ये न्यूज़ में है। तो FAME India phase two scheme क्या है, थोड़ा सा मैं आपको बताता हूँ। अब ये जो फेम फेम नाम आपने पढ़ा है ना, इसकी फुल फॉर्म क्या है? इसकी फुल फॉर्म है faster adoption and manufacturing of electric vehicles in India. जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं ना, उनको जल्दी हम एडॉप्ट कर लें और एडॉप्ट करने के साथ साथ यहाँ पर हम लोग क्या करें कि हम लोग यहाँ पर जो मैन्युफैक्चरिंग है इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स की, उसको हम लोग बढ़ा सकें। तो ये हमारा टारगेट है इस फेम स्कीम के अंदर में, यानी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को प्रमोट करने का काम करता है। इस पर्टिकुलर स्कीम की इंप्लीमेंटिंग एजेंसी कौन सी है? तो डिपार्टमेंट ऑफ हैवी इंडस्ट्री इसकी इंप्लीमेंटिंग एजेंसी है। ऐसे डायरेक्टली क्वेश्चन बनते हैं, मैंने आपको बताया था। इस वजह से स्टेटमेंट वन जो है ना वो हमारा बिल्कुल सही है। दूसरा यहाँ पर इसका ऑब्जेक्टिव क्या है कि हम अपने देश में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को प्रमोट कर सकें, चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को बना सकें, ये हमारा यहाँ पर टारगेट है, ठीक है ना। इसके बेनिफिट्स ये होंगे कि हम अपने एनवायरनमेंट को पोल्यूशन फ्री बना पाएंगे और यहाँ पे लोगों को एक फ्यूल सिक्योरिटी मिल पाएगी, यानी कि लोगों को इधर उधर भागना नहीं पड़ेगा तेल के लिए, लोग चार्जिंग के बेसिस पर यहाँ पर आगे चल पाएंगे। वैसे तो यहाँ पर जो स्कीम है ये फेज़ टू वाली के बारे में आपको बता रहा हूँ। जो फेज़ वन है ये ऑलरेडी लॉन्च हो गई थी एक अप्रैल 2015 में, उसके बाद फेज़ टू लॉन्च हुआ, फेज़ टू यहाँ पर चलता रहा 2021-22 तक। देन उसके बाद में हम लोगों ने इसको आगे और ज़्यादा बढ़ावा दे दिया। जो ये फेज़ टू वाली फेम इंडिया स्कीम है ना, इसको दो साल के लिए और ज़्यादा आगे बढ़ा दिया है इकतीस दिसंबर मार्च 2022 से। तो इकतीस दिसंबर सॉरी इकतीस मार्च 2022 के बाद दो साल तक और ज़्यादा यहाँ पर ये स्कीम को एक्सटेंड कर दिया है, चलती रहेगी। इस वजह से यहाँ पर स्टेटमेंट टू भी हमारा बिल्कुल सही है। तो ये थे दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। एक और क्वेश्चन यहाँ पर आपको ये देखने को मिलेगा, एक सेकंड रुक जाओ। एक और क्वेश्चन यहाँ पर यह है, इसको मैं और बता दूं, ये टॉपिक भी कवर करवा दूं, फिर उसके बाद यहाँ पर आपके टेस्ट वाले क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, ठीक है ना। ये जो क्वेश्चन है ये बात करता है डेक्सा स्कैन के बारे में। तो रिसेंटली एक टॉपिक काफ़ी न्यूज़ में है डेक्सा स्कैन। तो इस डेक्सा स्कैन के रेफरेंस में आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, अगेन बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट बोलता है इस डेक्सा टेस्ट के माध्यम से क्या होता है, ये टेस्ट एक ऐसा टेस्ट है, देखो अभी हुआ क्या है ना, जो हमारा बीसीसीआई है, जो क्रिकेट के लिए एक बोर्ड बनाया गया है ना, इसने डेक्सा स्कैन को वापस से लेकर आ चुका है। डेक्सा स्कैन और योयो टेस्ट ये वापस से लेकर आ चुका है। तो डेक्सा स्कैन इस वजह से न्यूज़ में है। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन में ये पूछा गया है, डेक्सा टेस्ट के माध्यम से क्या होता है कि जो ट्रेनर्स होगा ना, वो ट्रेनर क्या करेंगे, वो ट्रेनर बेसिकली एक व्यक्ति के जो बॉडी फैट परसेंटेज होगा उसके अंदर कितना मोटापा है वो माप पाएगा, साथ ही साथ में उसके अंदर कितना मसल मास है, उसके अंदर कितना वाटर कंटेंट है और बोन डेंसिटी है, वो चीज़ें नाप सकेंगे हम लोग इस डेक्सा टेस्ट के माध्यम से। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि ये मदद करता है कि व्यक्ति के फैट के बारे में जानने के लिए, और इससे यहाँ पर उसके रिजल्ट के बारे में भी काफ़ी सारी बातें पता चलती हैं। तो बताओ डेक्सा स्कैन के रेफरेंस में कौन सा स्टेटमेंट सही है? तो वैसे इसका ऑप्शन नंबर सी है। अगेन दोनों के दोनों स्टेटमेंट्स आपको यहाँ पर सही देखने को मिलेंगे। क्या होता है डेक्सा स्कैन मैं आपको समझाता हूँ। पहले एक बार हम लोग न्यूज़ को कवर कर लेते हैं। न्यूज़ यहाँ पर यह है कि दो जो board of control for cricket in India है, जिसको हम लोग बीसीसीआई के नाम से जानते हैं, इन्होंने हाल ही में अनाउंसमेंट किया है कि योयो टेस्ट और साथ ही साथ में डेक्सा स्कैन, ये दो प्रकार के टेस्ट हम वापस से लेकर आ रहे हैं ताकि जो टीम के अंदर अलग अलग स्पोर्ट्स पर्सन का खिलाड़ियों का सिलेक्शन किया जाएगा वो इस टेस्ट के बेसिस पर किया जाएगा, ठीक है ना। तो ये टेस्ट यहाँ पर लेकर आ रहे हैं। तो योयो टेस्ट क्या होता है, योयो टेस्ट के बारे में आपको बता दूं, ये सबसे पहली बार यहाँ पर इंट्रोड्यूस किया गया था। इसका इसमें क्या होता है कि दो कोन लगाई जाएंगी, एक कोन यहाँ पर लगाई जाएगी और एक कोन दूसरी दूरी पर लगाई जाएगी, फिर इनके बीच में यहाँ पर खिलाड़ी से दौड़वाया जाएगा, ठीक है ना। जो दौड़वाया जाएगा इस पर्टिकुलर बीच में एक खिलाड़ी यहाँ से दौड़ना स्टार्ट करेगा, पहले इस पे जाएगा, दूसरे कोन पर, फिर वापस से इस कोन पर आएगा। तो इसके बीच की जो स्पीड है वो यहाँ पर मापी जाएगी, ठीक है ना। ये जो स्पीड है ये पाँच से स्टार्ट करेंगे, तेईस तक ये स्पीड जाएगी। और यहाँ पे बोला गया है कि जो इसमें सिलेक्शन कैसे किया जाएगा, सिलेक्शन इस बेसिस पर किया जाएगा कि जो क्राइटेरिया है वो जो स्पीड है वो सत्रह तक जानी चाहिए, वो बात यहाँ पर बोली जा रही है, ठीक है ना। जो प्लेयर्स हैं उनको अगर यहाँ पे सेलेक्ट होना है, क्वालिफाई करना है, तो इसमें जो ये स्पीड है ना उनको यहाँ पर क्लियर करनी होगी, एक मिनिमम स्कोर सेट करना होगा, जो कि बीसीसीआई ने बोला है कि मिनिमम सत्रह स्कोर होना चाहिए, जो कि पहले सिक्सटीन पॉइंट वन था, अब उसको बढ़ाकर सत्रह कर दिया गया है इस दो कोन के बीच की दौड़ की जो स्पीड है, ठीक है। ये जो पर्टिकुलर पूरा का पूरा मेथड है योयो टेस्ट का, ये लेकर आए थे एक व्यक्ति हैं जेंस बैंक्सको, ये यहाँ पर इसको लेकर आए थे। फिर आता है एक और टॉपिक डेक्सा स्कैन का, ये तो योयो टेस्ट के बारे में समझाया, ये भी बीसीसीआई लेकर आ चुका है। फिर बात आती है किसकी, डेक्सा स्कैन की। तो डेक्सा स्कैन भी यहाँ पर बीसीसीआई के पास में आ चुका है और डेक्सा स्कैन बेसिकली यहाँ पर पहले फॉलो किया जाता था, इसको वापस से री इंट्रोड्यूस किया गया है। डेक्सा टेस्ट में क्या होता है कि जो ट्रेनर्स है वो क्या कर पाएंगे, ये लोग यहाँ पर बॉडी का जो फैट परसेंटेज है वो मेजर कर पाएंगे, बॉडी के अंदर कितना मोटापा है, है ना, उसके बॉडी के अंदर कितना मसल मास है, वाटर कंटेंट कितना है, बोन डेंसिटी कितनी है, वो सारी चीज़ें हमें पता चलेंगी। अब ये सब चीज़ें हमें जब पता चलेंगी तो हम अंडरस्टैंड कर पाएंगे कि उस व्यक्ति के अंदर कितना फैट है। जो ट्रेनिंग मेथड्स देखने को मिल जाएंगे, जो ट्रेनिंग मेथड्स उसी प्रकार से यहाँ पर दिए जाएंगे, तो ये चीज़ें यहाँ पर पता चलती हैं डेक्सा स्कैन के अंदर में। तो इसी वजह से डेक्सा स्कैन के रेफरेंस में आपको दोनों के दोनों जो स्टेटमेंट्स है वो बिल्कुल सही देखने को मिलेंगे, ठीक है। बात क्लियर हो गई। अब आपसे यहाँ पर कुछ पूछे जाते हैं Important Questions, ठीक है। चलो अब जो अगला क्वेश्चन स्टार्ट होने वाला है, ये पूरे वीडियो के अंदर जो भी मैंने आर्टिकल डिस्कस किए हैं वहां से बनाए गए हैं, इनको अब आप खुद से अटेम्प्ट करोगे। क्वेश्चन वन बोलता है इंडियन राइनोसोरस के बारे में अभी हमने पढ़ा था, तो इंडियन राइनोस के रेफरेंस में आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना यह है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट, ये राइनोसोरस ब्रह्मपुत्रा वैली में पाए जाते हैं, प्लस नॉर्थ बंगाल के कुछ हिस्से में और सदर्न नेपाल के कुछ हिस्से में पाए जाते हैं। इनको आईयूसीएन की रेड लिस्ट में लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में रखा गया है। बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है, खुद से ट्राई करो फटाफट नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर, और फिर कितने क्वेश्चन आपके सही हुए हैं कितने में से, उसका रिजल्ट आपको नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना है, जैसे कल लोगों ने लिखा था, कल चार सौ लोगों ने कमेंट्स करे थे, याद रखना। और आज यहाँ पर इससे ज़्यादा ही लोग होने चाहिए जो कि यहाँ पर अपने जो रिजल्ट है उसको मेंशन करोगे नीचे कॉमेंट सेक्शन में।
ठीक है, तो इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है? Option A one only, option B two only, option C दोनों सही है, या फिर ऑप्शन डी दोनों में से कोई सा भी सही नहीं है। तो इसका आंसर दो, आगे मैं आपको बताऊंगा इसका आंसर। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर सावित्री बाई फुले जी को लेकर है। अभी हमने इनके बारे में डिस्कशन किया था। सावित्री बाई फुले जी के रेफरेंस में आपको अगेन दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना यह है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट 1852 में इन्होंने यहाँ पर बेसिकली एक ऑर्गेनाइजेशन को बनाया जिसका नाम है महिला सेवा मंडल। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि सावित्री बाई जो फुले हैं इन्होंने अपना जो पोएम का कलेक्शन है जिसको काव्य फुले बोलते हैं, ये इन्होंने पब्लिश किया था 1854 में। बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है? Option A one only, option B two only, option C दोनों सही हैं, या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में अभी हमने स्टार्टिंग में डिस्कस किया था Nehru memorial museum library society के बारे में। तो आपसे पूछा जाता है कि इस पर्टिकुलर सोसाइटी के रेफरेंस में दो स्टेटमेंट्स हैं, बताओ कौन सा सही है। पहला स्टेटमेंट, ये एक ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूशन है जो कि ministry of culture government of India के अंदर में आता है। दूसरा स्टेटमेंट, जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया होते हैं ना, यही यहाँ पर इस पर्टिकुलर बॉडी के प्रेसिडेंट होते हैं। ध्यान से पढ़ना इसको। अब इसके रिगार्डिंग आपको स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, नीचे नीचे ऑप्शन दिए गए हैं, option A one only, option B two only, option C दोनों सही है, या फिर ऑप्शन डी दोनों गलत है। बताओ इसका आंसर क्या है। थोड़ा सा यहाँ पर ये कंफ्यूजिंग सा हो जाएगा, लेकिन इसका आंसर जरूर देना है सभी लोगों को और करेक्ट देना है, ठीक है ना। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अभी मैंने ब्राज़ील की लोकेशन आपको समझाई थी, तो ब्राज़ील की लोकेशन के रेफरेंस में एक क्वेश्चन है। ब्राज़ील के रेफरेंस में दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं। पहला कि जो ब्राज़ील है ये union of South American nations का फाउंडर फाउंडिंग मेंबर नहीं है। ध्यान रखना क्या लिखा है, Brazil is not a founding member of union of South American nations. दूसरा यहाँ पर स्टेटमेंट बोलता है कि ब्राज़ील के आसपास आपको अटलांटिक ओशन देखने को मिलेगा ईस्टर्न साइड में, और कुछ और देश आपको साउथ अमेरिका के देखने को मिलता है, मतलब इक्वाडोर, चिली के अलावा साउथ अमेरिका के जितने भी देश हैं वो ब्राज़ील के साथ में बाउंड्रीज को शेयर करते हैं। बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है? Option A one only, option B two only, option C दोनों सही है, या फिर ऑप्शन डी दोनों गलत हैं। चलो इसका आंसर दो। अब मैं आपको जितने भी क्वेश्चन आपसे पूछे हैं ना, इनके आंसर देना स्टार्ट करता हूँ, ठीक है, ताकि आपको आंसर्स भी यहाँ पर मिल जाएँ। तो ये वाला जो क्वेश्चन चलो यहीं से स्टार्ट कर लेते हैं। इसका जो आंसर है, इसका आंसर आपको मिलेगा option number B, two only. Two only क्यों मिलेगा? देखो आपको मैंने पढ़ा रखा है अभी इसके बारे में। मैंने ब्राज़ील की जब लोकेशन पढ़ाई थी तो मैंने आपको बताया था कि जो ब्राज़ील है ना, इसने कई सारे जो ग्रुप्स हैं उसको ज्वाइन कर रखा है, इवन उन ग्रुप्स का ये फाउंडिंग मेंबर है, जैसे यूनाइटेड नेशन का, जी ट्वेंटी का, ब्रिक्स का, union of South American nations, Mercosur, इन सब का ये मेंबर्स है, फाउंडिंग मेंबर है। तो आपसे सवाल में क्या पूछा गया? पहला स्टेटमेंट बोलता है कि Brazil is not a founding member of the United sorry union of South American nation. तो ऐसा तो है नहीं, ये बेसिकली यहाँ पर स्टेटमेंट बोला गया ये मेंबर नहीं है, लेकिन ये हकीकत में मेंबर है, इस वजह से स्टेटमेंट वन गलत हो जाता है। स्टेटमेंट टू जो है वो हमारा बिल्कुल सही रहेगा, क्योंकि साउथ अमेरिका में जितने भी कंट्रीज़ हैं उसमें से दो कंट्रीज़ को छोड़कर, यानी कि आप अगर इक्वाडोर चिली को छोड़ दोगे तो इनको छोड़कर बाकी सारी कंट्रीज़ के साथ में ये अपने बाउंड्रीज़ को शेयर करता है। ठीक है, बात क्लियर हो गई। चलो आगे आते हैं।
ठीक है, तो ये क्वेश्चन आपका यहाँ पर हो चुका है। एक सेकेंड रुक जाओ, अब यहाँ पर कुछ जो पहले क्वेश्चंस थे उनके आंसर भी देता हूँ। फिर आपसे पूछा गया था Nehru memorial museum and library society को लेकर, इसको लेकर कौन सा स्टेटमेंट सही है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या होता है पता है? वन ओनली। आप सोच रहे होंगे दोनों सही हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। तो पहली चीज़ तो मैंने आपको बोला था कि इस पर्टिकुलर बॉडी को ध्यान रखना ये कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर में आता है, तो ये ये जो इंस्टीट्यूशन ये मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंडर में आता है, ये बात तो सही हो गई। दूसरा स्टेटमेंट कि जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है वही यहाँ पर इस बॉडी के प्रेसिडेंट होते हैं, ऐसा बताया था क्या मैंने? नहीं, जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया होते हैं वो इस पर्टिकुलर बॉडी के प्रेसिडेंट होते हैं। दैट इज वाई यहाँ पर जो टू वाला है वो गलत है। ऑप्शन ए आपका थोड़ा सा, सॉरी ऑप्शन ए जो है केवल वो आपका उत्तर रहेगा। ये मैंने अभी आपको थोड़ी देर में इस बॉडी के बारे में थोड़ी देर पहले ही पढ़ा रखा है। ठीक है, आगे आते हैं। अब यहाँ पे हम लोग थोड़ा डिस्कस करते हैं सावित्रीबाई फुले जी के बारे में। अभी मैंने आपको डिटेल से पढ़ाया था। इनको लेकर जो दो स्टेटमेंट दिए गए हैं दोनों के दोनों सही हैं बिल्कुल। यहाँ पर 1852 में इन्होंने महिला सेवा मंडल को भी बनाया था, साथ ही साथ में इनका जो कलेक्शन ऑफ पोयम है जिसको काव्या फूले के नाम से जानते हैं, ये 1854 में पब्लिश किया गया था। तो दैट इज वाई सी जो है इसका सही उत्तर है। अगले आर्टिकल पर आते हैं। अगले क्वेश्चन आपसे पूछा गया था इंडियन राइनोसोरस को लेकर। इंडियन राइनोसोरस को लेकर दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताओ कौन सा सही है। पहला तो बिल्कुल सही है क्योंकि ये ब्रह्मपुत्रा वैली, नॉर्थ बंगाल और सदर्न नेपाल में पाया जाता है, मैंने डायरेक्टली बताया था। दूसरा गलत है, ये बेसिकली आईयूसीएन लिस्ट में लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में नहीं है, ये वल्नरेबल कैटेगरी में है, इस वजह से ऑप्शन ए जो है इसका थोड़ा सा सही हो जाएगा। ऐसे ही यहाँ पर कंफ्यूजिंग कंफ्यूजिंग से स्टेटमेंट्स आते हैं प्रीलिम्स के अंदर में। अगर आप रोजाना प्रैक्टिस करोगे तो एक हैबिट बन जाएगी, वहाँ पे बैठोगे तो चीज़ें आसान लगेंगी, है ना। तो आईयूसीएन के अंदर इसको वल्नरेबल कैटेगरी में कवर किया गया है, ना कि यहाँ पर लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में। दैट इज वाई यहाँ पर दूसरा स्टेटमेंट हो जाता है गलत। आई होप आपने ये भी सही अटेम्प्ट किया होगा। बाकी ये क्वेश्चंस दो मैंने आपको पढ़ाई दिए थे, एक छोटा सा क्वेश्चन और है उसको भी डिस्कस कर लेते हैं। अभी मैंने सारी फेस्टिवल के बारे में आपको पढ़ाया था, याद होगा, जिसका नाम है विरासत। ये जो फेस्टिवल है ये अभी दिल्ली के अंदर किया जा रहा है, एग्जीबिशन लगा हुआ है। अलग अलग राज्य के जो इंपॉर्टेंट साड़ीज़ हैं उनका एग्जीबिशन होगा, मेला लगाया जा रहा है, उनको खरीदा बेचा जा रहा है वहाँ पर, ठीक बात है। तो यहीं पर एक साड़ी के बारे में पूछ लिया गया था, which of the state is famous for making Siddipet Gollabhama sari. तो कौन सा राज्य फेमस है इस वाली साड़ी के लिए, बताना है। महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा या तेलंगाना। यहाँ पे आंसर लिखा हुआ ही है, तेलंगाना यहाँ पर इसका सही उत्तर है, ठीक है ना। तो तेलंगाना यहाँ पर इसका सही उत्तर देखने को मिलेगा। बाकी जो लिस्ट है साड़ी की मैंने आपको आगे ही प्रोवाइड करवा दी है। तेलंगाना के अंदर आपको देखोगे पोचमपल्ली साड़ी हो गया, सिद्धिपेट गोलाबम्बा साड़ी हो गया, देन उसके बाद में नारायणपेट साड़ी हो गया। ये कुछ इंपॉर्टेंट साड़ी की वैरायटीज़ हैं जो कि तेलंगाना के अंदर पाई जाती हैं, ठीक है। तो ये था आज का हमारा इंपॉर्टेंट सा क्वेश्चन का टेस्ट। आई होप आपने काफ़ी सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करे हैं और सही अटेम्प्ट करे हैं। ज़रा नीचे कमेंट सेक्शन में अपना स्कोर बता देना कि हाँ सर मैंने इतने अटेम्प्ट किए हैं और मुझे मज़ा आया है, मैंने इतनी चीज़ें सीखी हैं। रोज़ाना के बेसिस पर आपको ये वीडियोस अटेम्प्ट करनी है क्योंकि आपको ये बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगी। भले ही वीडियो पचास मिनट का हो जाए लेकिन आपको टाइम इतना निकालना है क्योंकि यहाँ पर आपको टेस्ट प्रैक्टिस भी की करवाई जा रही है, ठीक है ना। और आपको कॉन्टेंट तो मिल ही रहा है Indian Express के साथ साथ कुछ और इंपॉर्टेंट सोर्सेज भी मैं आपको यहाँ पे प्रोवाइड करवा ही रहा हूँ, ठीक है। चलो अब करते हैं वैसे हम लोग अपने वीडियो को समाप्त और मिलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।